तो मोबाइल से आप Kisi Bhi Bank Ka Statement kaise nikal सकते हैं, आज की इस वीडियो में आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। मैं यहाँ Kisi Ek Bank की स्टेटमेंट निकालना नहीं बता रहा हूँ। इस एक वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी बैंक की स्टेटमेंट निकाल पाएंगे। और कमाल की बात यह है कि इसके लिए आपको नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग और एटीएम कार्ड की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको यहाँ पर एक बिल्कुल नया ही तरीका बताने वाला हूँ, तो चलिए आइए प्रोसेस देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा। तो आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है ऑल bank statement ऐप। तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इस एप्लीकेशन के जरिए आप किसी भी बैंक की स्टेटमेंट देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। बस इसमें एक ही कंडीशन है, आपके बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, साथ ही वो नंबर आपके इसी मोबाइल में होना चाहिए। तो चलिए अब मैं इस एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। जिस भी लैंग्वेज में आप एप्लीकेशन को यूज करने वाले हो वो लैंग्वेज आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद आप यहाँ पे राइट के आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर से जितने भी बैंक अकाउंट बने होंगे वो सब बैंक यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएंगे। साथ ही उन बैंक में कितने पैसे पड़े हुए हैं वो अमाउंट भी आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। तो अब आपको जिस भी बैंक की स्टेटमेंट डाउनलोड करनी है उस बैंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने उस बैंक की सभी स्टेटमेंट आ जाएगी। लेकिन अगर आपको मंथ वाइज यहाँ पे स्टेटमेंट देखनी है तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। सिंपल है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट डेट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे ऊपर की साइड पेंसिल के आइकन पे क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पे स्टार्टिंग डेट एंड डेट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे 2023 के पूरे साल की स्टेटमेंट देखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे स्टार्ट डेट में 1 जनवरी 2023 सेलेक्ट कर लेता हूँ और एंड डेट में 31 दिसंबर 2023 यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जैसे ही आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो जो टाइम पीरियड आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया है उस टाइम पीरियड की आपके सामने स्टेटमेंट आ जाएगी। ऐसे ही आपको यहाँ पे जितने भी टाइम पीरियड की स्टेटमेंट चाहिए वो डेट आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकती है। ठीक है, अब अगर आपको इस स्टेटमेंट को डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पे पीडीएफ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे परमिशन को अलाउ करेंगे तो आपकी ये स्टेटमेंट डाउनलोड हो जाएगी, जिसे आप यहाँ से किसी के पास भी शेयर कर सकते हैं। तो हमें अपने मोबाइल में इसको सेव करना है तो आपको यहाँ पे फाइल मैनेजर का आइकन यहाँ पर देख लेना है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इसे किसी भी फोल्डर में पेस्ट कर देना है तो उस फोल्डर में आपकी बैंक स्टेटमेंट सेव हो जाएगी, जिसे अब आप यूज कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस से आप किसी भी बैंक की स्टेटमेंट देख सकती हैं। इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।